नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel में स्वागत है। दोस्तों आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और बढ़िया वीडियो लेके आया हूं कि आप अपने पीएफ खाते के अंदर NOMINEE कैसे ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने इसके अंदर पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताया है और आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको स्टेप मिस ना कर जाए। और ये बहुत ही ईजी प्रोसेस है, कुछ ही मिनटों में आप अपना NOMINEE ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल बढ़िया घर बैठे ही। ठीक है, तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कैसा ये प्रोसेस है। सबसे पहले आपको गूगल के अंदर दोस्तों आपको सर्च में लिखना है यूएएन लॉगिन। तो जैसे ही आप ये सर्च में डालेंगे तो जो सर्च इंजन जो आपको रिजल्ट डिस्प्ले करेगा उसके अंदर ये सबसे टॉप में आता है यूनिफाइड पोर्टल। इसमें यूएन एम्प्लॉई होता है और ये एम्प्लॉई के लिए है, तो इसमें आपको क्लिक करना है। जब आप इसमें क्लिक कर देंगे तो आपका ये होम पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको जहाँ मेरा कर्सर, अगर आप ये रेड पॉइंट देख रहे होंगे तो यहाँ पर ये देखिए यूएएन, आप यूएन की हेल्प से अपना पासवर्ड डालकर कैप्चा डालना और साइन इन करना है। और दोस्तों इसका पासवर्ड ये वही है जब आपने यूएन को आधार कार्ड से लिंक किया होगा तब शायद आपने बनाया हो। अगर आप ये पासवर्ड भूल गए हैं तो आप फॉरगेट पासवर्ड की हेल्प से इसको आप स्टेप बाय स्टेप इसको पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं और रीसेट करने के बाद अपना साइन इन कर सकते हैं। तो मैं तो मैं फॉरगेट पासवर्ड को रीसेट करना नहीं बता रहा हूँ, वो बहुत ईजी है। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको आपका पासवर्ड मालूम है, तो जस्ट आपको पासवर्ड डालना है, यूएन नंबर डालना है, कैप्चा डालने के बाद साइन इन करना है। जैसे ही साइन इन कर लेंगे तो ये आपके पास सब ये होम स्क्रीन के ऊपर ये वाला एक पेज खुल के आ जाएगा। तो इसमें भी अगर आप देखेंगे तो वेबसाइट के ऊपर भी ये लिखा हुआ है e nomination facilities is available with e sign. तो ई nomination जो है अपने ई साइन के द्वारा आप अवेलेबल है इसके अंदर फैसिलिटी। तो ये बता रहा है कि आपको फाइल नाउ करना है, अभी करना है NOMINEE या बाद में करना है। तो एक्चुअल में अगर आप फाइल नाउ करेंगे तो सीधा आपको NOMINEE वाले पेज पे ले जाएगा। तो अगर अगर आपको उससे पहले की सारी की सारी आपने जानकारी फिल कर दी है तो आप वहां से कर सकते हैं, वरना आप लेटर कीजिए, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो आपको पहले फुलफिल करनी है, पहले भरनी है, उसके बाद ही आप ई फाइल कर सकते हैं। तो मैं आपको वो सब बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जब आप उसको लेटर पे क्लिक कर देंगे तो ये वाला पेज आपके सामने ओपन होगा। ठीक है, इसके इसके राइट साइड में आपका UAN number, password, date over सब कुछ आ रहा होगा। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है कि ऊपर जो ये व्यू वाला जो आइकन है, ये व्यू वाला, यहाँ पे कर्सर लेके आना है। जैसे ही कर्सर लेके आएंगे तो ये चार ऑप्शन नीचे के स्क्रॉल डाउन में ओपन हो जाएंगे। आपको पहले अपने प्रोफाइल में जाना है। प्रोफाइल में जाने पर आपको दो चीज़ें जरूरी चेक करनी है कि आपकी जो फोटो है यहाँ पर ये लगी है कि नहीं लगी है, और दूसरा जो परमानेंट और करंट रेजिडेंशियल ADDRESS है। देखिए देखिए जहाँ पे मेरा कर्सर, मैंने इसको क्या नाम है, रेड एक सर्कल से भी इसको हाईलाइट किया हुआ है और यहाँ पर रेड एरो भी लगा रखा है।
यहाँ पर आपको अपना ADDRESS अपडेट करना है इस एडिट बटन से, ठीक है। और यहाँ पे चेंज फोटो पे क्लिक करके आपको फोटो चेंज करनी है। तो चलिए इसको देखते हैं कि कैसे करना है। जैसे ही आप परमानेंट ADDRESS के सामने जो एडिट का बटन है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना परमानेंट ADDRESS डालना है। अगर आपका परमानेंट ADDRESS या आपका करंट रेजिडेंशियल ADDRESS है तो जस्ट आपको यहाँ पे ये जो यहाँ पे मेरा कर्सर है, यहाँ पे रेड एरो भी मैंने बना रखा है, जस्ट इस पे क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली परमानेंट ADDRESS यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। और जस्ट आपको अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक कर देंगे तो नीचे जहाँ मेरा कर्सर अगर आप देख पा रहे होंगे ADDRESS सेव सक्सेसफुली यहाँ पे लिख के आ जाएगा। फिर आपको यहाँ से प्रोफाइल में चले, आपको वापस प्रोफाइल में जाना है। जैसे ही प्रोफाइल में जाएंगे तो आपकी फोटो जो है इसको भी लगाना है, तो इस चेंज फोटो पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ब्राउज का ऑप्शन आएगा। ब्राउज के ऑप्शन से आपको वो फाइल अपने कंप्यूटर से चूज कर लेनी है जो आपको फोटो यहाँ पे लगानी है। जैसे ही आप उस फाइल को चूज कर लेंगे तो यहाँ पे प्रीव्यू आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको प्रीव्यू बटन क्लिक करना है। प्रीव्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो आपने फाइल यहाँ पर अपलोड करी होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। तो अगर वो फ्रेम के अंदर बिल्कुल फिट बैठ के आ रही है तो जस्ट आपको अपलोड फोटो पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर देंगे वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। फिर आपको दोस्तों फिर से टॉप के अंदर ये जो मैनेज लिखा हुआ है इस पे कर्सर लेके आना है। यहाँ पर है ऑप्शन आपका ई nomination का। तो ई nomination करने से पहले आपको अपना ADDRESS और फोटो लगाना मैंडेटरी है, वरना इसके बिना आपको ई nomination ये करने नहीं देगा। तो ई nomination पे क्लिक जैसे ही आप कर देंगे तो ये वाला पेज सबसे पहले ओपन होगा। इसमें आपका ADDRESS, नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर वगैरह सब कुछ आ रहा होगा। तो जस्ट यहाँ पे इसको चेक कर लीजिए, कुछ एडिट है तो आप एडिट, अ, प्रो-, अपने प्रोफाइल क्या नाम है प्रोफाइल में जाके इसको एडिट भी कर सकते हैं, वरना प्रोसीड पे क्लिक करना है आपको। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये वाला पेज आपके सामने आएगा। तो आपके सबसे टॉप में ये पूछेगा हैविंग फैमिली, मतलब कि कोई आपकी फैमिली है, वाइफ, पेरेंट्स, बच्चे जो भी आपके हैं कि नहीं। तो आपको जनरली बंदा अपने घर परिवार वालों को ही बनाता है NOMINEE, तो आपको यस कर देना है। और यस करने के बाद आपको यहाँ पर जिस भी पर्सन को NOMINEE बनाना है उसको यहाँ पर उसका यहाँ पर आधार कार्ड, जहाँ मेरा कर्सर है आप देख सकते हैं यहाँ पे आधार कार्ड, फिर नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और रिलेशन आपके साथ, मतलब कि अगर आपकी वाइफ है तो यहाँ पे वाइफ सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर उसका भी ADDRESS आपके वाला ही है तो मैंने रेड, ये रेड एरो के साथ बता रखा है, यहाँ पे क्लिक कर देना तो आपका ADDRESS ही यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा अगर आप दोनों का ADDRESS सेम है तो। फिर यहाँ पर रेड एरो से मैंने उसकी फोटो लगाने का आपको तरीका बताया हुआ है, यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसकी फोटो अपलोड करनी है। एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ, यहाँ पर एक्चुअल में आपको पूरी फैमिली अपनी ऐड करनी चाहिए। फैमिली का मीन मीनिंग ये है, तीस साल तक की लड़की, पच्चीस साल तक का लड़का, आपके पेरेंट्स, आपकी वाइफ, ठीक है, ये सब फैमिली के अंदर आते हैं। उसका फ़ायदा ये है कि जो पेंशन कभी बाई चांस कभी ऐसी घटना ना हो जाए, मतलब दुर्घटना ना हो जाए कि पेंशन शायद आपकी फैमिली को लगनी पड़े, तो वो पूरी फैमिली पर पेंशन लगती है। तो इसलिए फैमिली मेंबर ऐड करवाए जाते हैं ताकि जो भी उस समय प्रेजेंट हो वो उसका फ़ायदा ले पाए। वरना खाली NOMINEE ऐड करना है तो आप किसी एक को भी बना के ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फोटो पे क्लिक करना है। फोटो पे जैसे ही क्लिक कर देंगे, सेम जैसे आपने अपनी फोटो लगाई थी वैसा ही ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ब्राउज पे क्लिक करके आपको अपनी फोटो सेलेक्ट कर लेनी है, प्रीव्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वो फोटो यहाँ पे फ्रेम में बन के आ जाएगी, आपको अपलोड करनी है तो यहाँ पर वो अपलोड हो जाएगी, यहाँ पर जहाँ मेरा कर्सर है। तो उसके बाद आप जब आपने पूरे फैमिली मेंबर ऐड कर लिए हों या अपना NOMINEE ऐड कर लिया हो, तो ये मैंने एक रेड एरो बना रखा है, यहाँ पे टिक करना है। इस टिक करने के बाद सेम फैमिली डिटेल पे क्लिक करना है। अगर आपका एक से ज़्यादा फैमिली मेंबर है तो ऐड रो करके आप उतने ही लोगों को उतनी बार उनका आधार कार्ड और फोटो सबकी इंडिविजुअली, जैसे मैंने यहाँ पर करना बताया था आपको, ऐसे ही सबका बारी से ये सब करना है, ठीक है। तो जैसे ही ये, ये सेव कर लेंगे आप, तो स्क्रॉल डाउन पे ऑप्शन में नीचे ही जिसको आपने सेव किया होगा उसका आधार कार्ड नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ, रिलेशन सब कुछ आ जाएगा, उसका ADDRESS भी आ जाएगा। और सामने ये परसेंटेज जो है यहाँ पे जीरो जीरो बाय डिफॉल्ट आता है। अगर आपने एक से ज़्यादा ऐड किए हैं तो आप अब हंड्रेड परसेंट के शेयर को भी उनमें इक्वली मतलब कि डिवाइड कर सकते हैं, या अपनी सुविधा अनुसार भी किसी को ट्वेंटी, फोर्टी, फिफ्टी जो आपको डालना है वो कर सकते हैं। अगर एक ही पर्सन है तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आप कीजिएगा। और यहाँ पे जो सिलेक्ट का ऑप्शन है इस पर टिक करना है, ऐसे ये देखिए, ये सिलेक्ट पे टिक करना है। यहाँ पे परसेंटेज आपको हंड्रेड कर देनी है, या टाइप करना है इसको, ये हंड्रेड टाइप करने से आएगा, ठीक है। और जब आप ये कर लेंगे तो सेव EPFNominee पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर लेंगे तो ऊपर लिख के आएगा, ये देखिए कर्सर जहां मेरा है, ईपीएफ डिटेल सेव सक्सेसफुली। तो यहाँ पर उसकी डेट जब आपने डाला होगा वो आ जाएगी और यहाँ पर एक फॉर्म आ जाएगा। एक्चुअल में ये जो आप भर रहे हैं या ऑनलाइन, ये एक्चुअल में एक फॉर्म है जो आप कभी ऑफलाइन भरते थे, तो उस फॉर्म को यहाँ पे व्यू कर सकते हैं, क्लिक कर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि आधार कार्ड नंबर, नाम, पता, ADDRESS सही पड़ा है कि नहीं पड़ा है। जब आप पूरे वेरीफाइड कर लें कि हाँ सारी जानकारी ओके है, तो ही आप ई साइन की तरफ जाइएगा, वरना एडिट ऑप्शन में जाके आप इस जानकारी को फिर से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ई साइन पे आपको क्लिक करना है जब सब कुछ ओके हो जाएगा। जैसे ही ई साइन पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज यहाँ खुल जाएगा सी डैक के नाम से। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड नंबर को यूज करके, यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डालना है, जहाँ मेरा कर्सर है, यहाँ पे टिक करना है, सेलेक्ट करना है, आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पे आधार ओटीपी को सिलेक्ट करना है। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा आपके नंबर के ऊपर।
जैसे ही नंबर को आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको ओटीपी नंबर डालना है, उसके बाद यहाँ पर ये टिक करना है। टिक करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो पीडीएफ साइन सक्सेसफुली, तो ये कामयाबी से आपने उसको सबमिट कर दिया है, ठीक है। तो इसके बाद आपको मतलब कि वापस से जाना है अपने मैनेज सेक्शन में। मैं ये मैनेज में देखिए यहाँ पर मैनेज में, मैनेज में जाके जब आप चेक करेंगे तो आप ई नॉमिनेशन जब दोबारा जाएंगे तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली ये अब ये ऐसे बन के आएगा कि नॉमिनेशन सक्सेसफुली, ठीक है। तो यहाँ पे ये फाइल होगी, ये एक्चुअल में जो फॉर्म है जो आपने पहले ई साइन करने से पहले देखा था, तो ये ई साइन करने के बाद का यहाँ पर आ गया है। इसको आप डाउनलोड करिए, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद इसको डाउनलोड करिए और सेव, सेव करके अपने पास रख लीजिए फ्यूचर रेफरेंस के लिए। उसके बाद आपको अपना यूएएन कार्ड भी एक्चुअल में आपको सेव करके रखना चाहिए, ताकि जो आदमी कभी ये आपके एब्सेंस में कभी काम कराने जाए तो उसके पास भी ये पूरी जानकारी हो कि आपका यूएएन नंबर क्या है, क्या आपका चीज़ें हैं। तो इसलिए आपको यूएएन कार्ड भी यहाँ पर व्यू में जाइएगा, यूएएन कार्ड पे क्लिक कर सकते हैं, वरना पीछे की तरफ अगर आप देख रहे होंगे तो होम पेज के ऊपर ही पीछे की तरफ भी आता है। तो यूएएन कार्ड पे क्लिक करना है आपको, यहाँ पर आपका कार्ड पूरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे केवाईसी स्टेटस, नाम, पता, यहाँ पर आपकी फोटो भी आ जाएगी। तो इस पेज को और अपने जो आपने नॉमिनेशन किया है उस पेज को, दोनों को आप सेव करके अपने एक सेफ जगह पे रख लीजिए। वो नॉमिनेशन वाला फॉर्म आपको यहाँ से मिल जाएगा, मैनेज सेक्शन में ई नॉमिनेशन में जाएंगे तो ये यहाँ पर पेज मिल जाएगा। तो ये दोस्तों है बहुत ही आसान, आप घर बैठे ही इसको कर सकते हैं कुछ ही मिनटों के अंदर। कुछ आपको और वीडियो में जानना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद आपका जो आपने पूरा इस वीडियो को देखा। Thank you.